आज हम लोग कक्षा 11 के एक चैप्टर पर बातचीत करने वाले हैं। इस पाठ का नाम है अपू के साथ ढाई साल। इस पाठ के लेखक हैं सत्यजीत राय। सत्यजीत राय बंगला के एक बहुत मशहूर फिल्म निर्देशक हैं, आप सब जानते हैं, इनके नाम से आप परिचित हैं। तो आज हम लोग दृश्य और शब्दों के मेल कैसे होते हैं इस पर भी थोड़ी चर्चा करेंगे। साथ ही संस्मरण विधा पर चर्चा करेंगे, जानेंगे संस्मरण विधा की बारीकियां क्या होती हैं। साथ में हम लोग कला की दुनिया की बारीकियों को भी जानने की कोशिश करेंगे। और तकनीक केवल मशीन की नहीं, तकनीक और कौन से होते हैं, तकनीकी दुनिया का और क्या महत्व होता है, इस पर भी थोड़ी चर्चा करने की कोशिश करेंगे। और साथ ही फिल्मी दुनिया के या स्क्रिप्ट की दुनिया में जो रजिस्टर्स, नए रजिस्टर्स होते हैं, उन शब्दावली के बारे में भी चर्चा करेंगे। उन शब्दावलियों को कैसे प्रयोग किया जाए इस पर भी चर्चा करेंगे। तो चलिए हम सबसे पहले शुरू करते हैं सत्यजीत राय के बारे में। साथियों, सत्यजीत राय के बारे में आप सब जानते हैं और आप ये भी जानते हैं कि वो बहुत बड़े फिल्मकार हुए हैं। पहले तो हम जान लें 1921 में उनका जन्म हुआ है और सत्यजीत राय की महत्वपूर्ण जो फिल्में रही हैं उनमें चार पांच फिल्मों के नाम मैं आपसे शेयर करना चाहूँगी। पहला नाम अपराजिता, अपू का संसार, जलसा घर, देवी चारुलता, महानगर, गोपी गायन बांका बायन, पथेर पांचाली, शतरंज के खिलाड़ी, सदगति, ये हिंदी है, बाकी बांग्ला की फिल्में थीं। सत्यजीत राय की ये विशेषता ये रही है कि ज़्यादातर फिल्में जो उन्होंने बनाई वो ज़्यादातर साहित्यकारों के लेखन पर ही बनाई, अलग से स्क्रिप्ट नहीं उसके लिए कोई बहुत तैयार की, पहले से लिखे लिखाए जो उपन्यास हैं, जो रचनाएं हैं, जो साहित्यिक रचनाएं हैं, वो उनका सबसे प्रिय विषय रहा, चाहे वो बांग्ला के हों चाहे वह हिंदी के हों। विभूति भूषण बंदोपाध्याय जो बांग्ला के बहुत मशहूर लेखक हुए हैं, तो विभूति भूषण बंदोपाध्याय की रचना पथेर पांचाली, उन्होंने उपन्यास लिखा था पथेर पांचाली, उसी पर आधारित यह फिल्म बनाई थी उन्होंने पथेर पंचाली। तो आज हम लोग जिस पर चर्चा करेंगे वो पथेर पंचाली से जुड़ा हुआ है। लेकिन इसके साथ ही हम दो चार बातें और भी जान लें सत्यजीत राय के बारे में। सत्यजीत राय की एक बड़ी विशेषता क्या है कि वो एक बड़े लेखक भी रहे हैं। आप लोग जान लीजिए कि उन्होंने बच्चों के लिए भी बहुत लिखा है, बच्चों के लिए बहुत सी रचनाएं लिखी हैं। प्रोफेसर शंकु के कारनामे, सोने का किला, जहांगीर की स्वर्ण मुद्रा, बादशाही अंगूठी, आप नाम से ही समझ पा रहे होंगे कि ये जासूसी रचनाएं रहीं, ज़्यादातर रोमांचकारी रचनाएं, जासूसी रचनाएं।
सत्यजीत राय की एक विशेषता यह भी है कि ये सुकुमार राय जो मशहूर लेखक बांग्ला के हैं, उनके बेटे हैं। तो सुकुमार राय की एक रचना साथियों, आप ज़रूर आपने सुना होगा, उसका नाम है आबोल ताबोल। बांग्ला में अगर हम प्रोनाउंस करें तो आबोल ताबोल। अगर हम हिंदी में इसको बताना चाहें तो उसका नाम होगा अनाप शनाप। अगर मैं अंग्रेज़ी में बोलूँ तो सीधी सी बात है इसका कि नॉनसेंस पोइट्री। तो हम लोग नॉनसेंस पोइट्री की जो बातें यहाँ पर इन्होंने ख़ास तौर से अबोल ताबोल में की थी, वो बहुत चर्चे में रही। यानी जब भी हम बच्चों के लिए लेखन की चर्चा करते हैं भारत में तो सुकुमार राय की इस रचना को छोड़ा नहीं जा सकता। हमारे यहाँ नर्सरी राइम्स की परंपरा कम रही है। आप सब जानते हैं कि अंग्रेज़ी में नर्सरी राइम्स की परंपरा बहुत रही है, बहुत से और देशों में भी, रशिया में रही है, लेकिन हमारे यहाँ नर्सरी राइम्स की परंपरा उतनी नहीं रही है। लेकिन अगर देखा जाए तो आबोल ताबोल उसकी एक कैटेगरी में आ सकती है। तो आबोल ताबोल के जो रचनाकार हैं सुकुमार राय, उनके बेटे हैं सत्यजीत राय। अभी हम लोगों ने उनकी चर्चा की, उनकी रचनाओं के बारे में, उनकी फिल्मों के बारे में। आप ये भी जान लें कि उनको बहुत सारे सम्मान मिले थे। बहुत सारे सम्मान में फ्रांस का लेजेंड डी ऑनर, पूरे जीवन की उपलब्धियों पर जो सम्मान मिलता है, खासतौर से ऑस्कर अवार्ड। ऑस्कर अवार्ड के बारे में साथियों एक और बड़ी महत्वपूर्ण बात है। ऑस्कर अवार्ड इनके लिए चल कर आया था इनके घर तक, इन्हें नहीं जाना पड़ा था लेने। आम तौर पर लोगों को जाना पड़ता है लेने के लिए, लेकिन इनके यहाँ चल कर आया था। इसलिए कहा जा सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय फिल्म की दुनिया में इन्होंने भारतीय अगर किसी निर्देशक का नाम आता है, किसी निर्देशक का नाम आता है, तो सत्यजीत राय का उसमें एक बड़ा नाम आता है। अब थोड़ा सा ये जान लीजिए कि इसके अलावा सत्यजीत राय क्या-क्या करते थे। इसके अलावा लेखक थे तो थे, फिल्मकार थे, ये तो मैंने बता दिया। आप ये भी जान लो कि उन्होंने रेखांकन भी किए हैं। जितनी भी फिल्में उन्होंने बनाई हैं, उन फिल्मों का सबसे पहले रेखांकन करते थे। तो रेखांकन इनकी एक विशेषता थी। रेखाओं में परिकल्पित करते थे फिल्मों को, यानी एक प्लानिंग, एक योजना जो बनाते थे वो रेखांकन के जरिए। आप नेट पर खोज करके ढूंढिएगा, सत्यजीत रे की जो पथेर पांचाली है, इस पथेर पांचाली का रेखांकन भी उन्होंने सबसे पहले किया और रेखांकन के बाद उसे फिल्मों के रूप में उसे प्रदर्शित किया या बनाया कह सकते हैं, निर्मित किया। अब आप जान लो थोड़ा सा कि सत्यजीत राय ने शुरुआत कैसे की।
जब 1955 में पथेर पांचाली पहली बार आई तो ऐसा नहीं है कि अचानक आ गई थी। इसके पहले उन्होंने बहुत संघर्ष किया, बहुत तरह से कोशिशें करते रहे। गरीबी अपनी जगह थी, विज्ञापन कंपनी में काम करते थे, पत्रकारिता की दुनिया में भी थोड़े समय तक काम किया, तो कई तरह के कामों को करते हुए इन्होंने ये अनुभव लिया। लेकिन फिर विदेशों में जा कर के उन्होंने फिल्म तकनीक सीखी काफ़ी हद तक, और उसके बाद जब लौटे तो इन्होंने पहली फिल्म जो बनाई पथेर पंचाली बनाई, और पथेर पंचाली ने इन्हें इतनी शोहरत दी, इतनी शोहरत दी कि पथेर पंचाली का एक सीक्वल सा बनाया, जिसको कहा जाता है फिल्म त्रयी हम लोग कहते हैं। आज के ज़माने में आप लोग सुनते होंगे कि जितनी फिल्में बनती हैं, फीचर फिल्में बनती हैं, बहुत सी फिल्मों के आजकल सीक्वल बनते हैं, आप जानते हैं। और आप ज़रा जानने की कोशिश करिएगा कि ये शायद कहीं परंपरा वहाँ से आई, क्योंकि फिल्म त्रयी उन्होंने जो बनाई थी, पहली फिल्म थी मैंने अभी बताया पथेर पंचाली, दूसरी फिल्म थी अपराजितो, तीसरी इसी की श्रृंखला की थी जिसका नाम था अपूर संसार या अपू का संसार, जिसको हिंदी में मैं कह सकती हूँ। तो इस तरह की फिल्में उन्होंने बनाई, तो फिल्म त्रयी की एक परंपरा उन्होंने शुरू की थी और इस तरह के सीक्वल की एक परिकल्पना की थी। अभी मैंने आपको बताया कि ये जापान में भी गए, कई देशों में गए, जाकर के इन्होंने फिल्म तकनीक सीखी। फिल्म तक तकनीक सीखने के दौरान इनकी मुलाकात अकीरा कुरोसावा, जो जापान के बहुत अच्छे बड़े नाम है, बड़ा नाम है, फिल्म निर्देशक हैं, तो जापानी फिल्म निर्देशक अकीरा कुरोसावा से इनकी मुलाकात हुई। अकीरा कुरोसावा से इन्होंने बहुत सीखा, बहुत जाना, और जब भारत लौटे तो उसका प्रयोग इन्होंने अपने फिल्मों में करने की कोशिश की, काफ़ी काम उस पर किया। लेकिन आपको हैरानी होगी कि जब इन्होंने बाद में पथेर पंचाली और इस तरह की फिल्में बनाई तो अकीरा कुरोसावा जैसा जापानीज फिल्म निर्देशक इनके साथ आकर जुड़ने की कोशिश की, जिससे इन्होंने सीखा वो यहाँ आकर के इनसे भी जुड़ने की कोशिश की। उसके बाद जो एक सिलसिला शुरू हुआ, आप कह सकते हैं कि पूरा का पूरा 40 लगभग फिल्में लगातार 40 साल तक फिल्में ये बनाते रहे। कभी-कभी तो साल में दो-दो फिल्में इनकी आती रहीं, तो ऐसा भी हुआ है। लगभग हर साल तो फिल्म बनाई ही है, लेकिन कभी-कभी तो साल में दो-दो फिल्में। तो बहुत तरह के कामों के साथ, अनुभव के साथ ये आए। एक और बात बता दूं, इन्होंने कभी-कभी तो किताबों के आवरण भी बनाए हैं। रेखांकन तो ये करते ही थे, मैंने पहले ही बताया था, विज्ञापन की दुनिया में काम करते ही थे। इन्होंने स्क्रिप्ट लेखन का काम भी किया। अपनी फिल्मों का तो ये स्क्रिप्ट लेखन खुद करते ही करते थे निश्चित रूप से, और कई बार तो संगीत की दुनिया में भी काम किया, क्योंकि संगीत भी इन्होंने कई बार अपनी फिल्मों के दिए हैं। हालांकि पथेर पंचाली का संगीत, साथियों आपको मैं बता दूं, पथेर पंचाली का संगीत ख़ास तौर से रविशंकर, पंडित रविशंकर का नाम आप सब जानते होंगे, सितार वादक, बड़े मशहूर सितार वादक हुए हैं। तो मशहूर सितार वादक रविशंकर का इसमें संगीत दिया हुआ है। तो ये पूरी की पूरी विभूति भूषण बंदोपाध्याय की रचना, सत्यजीत राय का निर्देशन और संगीत पंडित रविशंकर का। तो ये तीनों मिला करके ये फिल्म इस कदर इस मशहूर हुई, इस कदर प्रसिद्धि मिली, अंतर्राष्ट्रीय ख्याति मिली कह सकते हैं, फिल्म को भी मिली, फिल्म दुनिया को भी मिली और कला फिल्मों की दुनिया को एक स्थापित करने में भी इन्होंने मदद किया, क्योंकि कला फिल्म आम तौर पे उतनी ज़्यादा आम जनता तक पहुंच बनाने वाली फिल्में नहीं हुआ करती थीं, लेकिन यहाँ से एक शुरुआत कह सकते हैं कि आम जनता, इन्होंने कला फिल्म को एक नई ऊंचाई दी, नया स्थान दिया, तो नई ऊंचाई तक पहुंचाने का काम किया। साथियों, अब थोड़ा सा हम जान लेते हैं कि जिस फिल्म की आज हम चर्चा कर रहे हैं और जिस फिल्म के बनाने के अनुभव पर केंद्रित है हमारा यह पाठ जो हमने ग्यारहवीं कक्षा में लिया है, अपू के साथ ढाई साल। ये फिल्म बनाने का अनुभव था, ढाई साल तक फिल्म बनी थी। उस ढाई साल के अनुभव को इन्होंने इसमें पिरोया है, एक किताब लिखी है और उसी का एक अंश हमने यहाँ लिया है। तो आपको मैं बता दूं कि पहले तो फिल्म के बारे में पथेर पांचाली नाम पहले आपका ज़रूर ध्यान जा रहा होगा कि आखिर बांग्ला में इसका मतलब क्या होता है। बांग्ला शब्द है पथेर मतलब रास्ता का, और मैं पांचाली में आपको साथियों बता दूं, जैसे आप लोगों ने सुना होगा हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में पांडवानी की परंपरा है, रास परंपरा है, बाउल की परंपरा बांग्ला में है। तो कई सारे जो लोक संगीत की परंपराएं हैं, उन्हीं परंपराओं का एक रूप जिसका नाम है, बांग्ला में नाम था पांचाली। तो पथेर पांचाली यानी रास्ते का एक संगीत। तो रास्ते के संगीत की बात जो इसमें आती है, नाम से ही आप समझ पा रहे होंगे, बाद में हम बताएंगे कि कैसे ये रास्ते का संगीत हुआ। साथियों, आप ये भी जान लीजिए कि पथेर पांचाली फिल्म की छोटी सी कहानी बता देती हूँ, है क्या ये। विभूति भूषण बंदोपाध्याय ने ये उपन्यास लिखा और उस कहानी में छोटा सा केंद्र क्या है, गरीबी और संघर्ष की दुनिया जीने वाले जो इसके नायक हैं कह सकते हैं, जिसका नाम है हरिहर राय। तो हरिहर राय ने उसके केंद्र में तो अपू है, लेकिन हरिहर राय उसके पिता हैं, अपू के पिता हैं। और अपू की एक बहन है जिसका नाम दुर्गा है। अपू की माँ है जिसका नाम सर्वजया है। और अपू के पिता की बुआ हैं जिसका नाम इंदिरा ठाकुरून है। यानी कुल मिलाकर के ये थोड़े से पात्र हैं उसके, और इन्हीं पर केंद्रित ये पूरी की पूरी कहानी है पथेर पांचाली।
शुरुआत यहाँ से होती है कि गरीबी इस कदर है कि उस गरीबी को से निजात पाने के लिए, या यूँ कह सकते हैं एक नया रास्ता तलाशने के लिए, लेखक जो, या यूँ कहिए कि हरिहर राय जो इसके पात्र हैं, वो चले जाते हैं शहर को। जब शहर को जाते हैं तो सोच कर जाते हैं कि हमारा सब कुछ बदल जाएगा, जो यहाँ अभी ख़राब हालत है वो बदल जाएगा। लेकिन होता क्या है कि जब वो जाते हैं तो उस समय मीडिया भी इतनी हमारी महत्वपूर्ण तो थी नहीं, हम एक दूसरे से संपर्क तो कर नहीं पाते थे। तो जब गए तो गए, एक दूसरे से संपर्क एक तरह से कट गया। तो दुर्गा और अपू जो दोनों भाई बहन हैं, दोनों में बहुत ज़्यादा प्रेम है, दोनों एक दूसरे के साथ रहते हैं। और दुर्गा जो है उसकी माँ की तरह भूमिका अदा करती है, अपू की माँ की तरह की भूमिका अदा करती है। अपू की माँ का नाम तो सर्वजया है, लेकिन दुर्गा उस तरह की भूमिका अदा करती है। दोनों साथ रहते हैं, बहुत अभाव है, यहाँ तक कि खाने को भी कष्ट है, बहुत मुश्किलों में इनका जीवन बीतता है। लेकिन एक बहुत महत्वपूर्ण बात है साथियों, जब ये आप देखेंगे तो आपको एक ध्यान जाएगा इस ओर कि भले ही खाने को कमी है, भले ही कई तरह के अभावों में बीत रही है उनकी ज़िंदगी, संघर्षपूर्ण ज़िंदगी है, लेकिन एक समृद्ध दुनिया उनको मिली हुई है। कैसी समृद्ध दुनिया? आपके मन में सवाल उठ रहा होगा। समृद्ध दुनिया ये जो थी वो प्राकृतिक समृद्ध दुनिया, जंगलों की दुनिया, बागीचों की दुनिया, खेतों की दुनिया, पेड़ों की दुनिया, नदियों की दुनिया। तो ये जो समृद्धि है, ये जो प्राकृतिक समृद्धि जो उन्हें मिली हुई थी और स्वतः मिली हुई थी, वो समृद्धि के सामने जो उनकी गरीबी है, जो अभाव है, बहुत ज़्यादा कष्टकारी नहीं दिखाई पड़ती है। ये अपने आप में महत्वपूर्ण है। ये ध्यान देना चाहिए कि बच्चों की ज़िंदगी बाकायदा खुशियों से भरी हुई है, उनका अभाव है, बावजूद इसके खुशियों से भरी हुई है, बावजूद इसके वो मस्त हैं, हर चीज़ को एंजॉय करते हैं, खुशी उसमें देख पाते हैं, खोज पाते हैं, तो बाकायदा ये काम करते हैं। और बाद में अंत में होता क्या है कि जब ये लौटते हैं हरिहर राय, आ, पैसे कमा करके कह सकते हैं, काफ़ी कुछ ले करके, धन ले करके, और दुर्गा के लिए एक साड़ी लेकर के आते हैं, अपनी बेटी के लिए एक साड़ी लेकर के आते हैं। उस समय आप जानते ही हैं कि बंगाल में लड़कियां, छोटी लड़कियां भी साड़ी पहनती थीं, तो छोटी लड़कियों के लिए उसके लिए साड़ी लेकर के आते हैं। और जब वह आते हैं तो पता चलता है उनको कि दुर्गा नहीं रही। दुर्गा को लगातार मलेरिया का प्रकोप होता है और मलेरिया के प्रकोप से दुर्गा नहीं रही। और एक अजीब सा, एक कह सकते हैं, एक गांव के प्रति एक वितृष्णा का भाव आता है, क्योंकि दुर्गा उनकी सबसे प्रिय थी। और दुर्गा के जाने के बाद उन्होंने ये निश्चय किया कि अब इस गांव में हम नहीं रहेंगे, हम वापस चले जाएंगे, क्योंकि यहाँ वैसे भी हमारे पास कुछ भी नहीं है।
एक और आपको इस कहानी में होता क्या है कि इंदिरा ठाकुरुन जो हरिहर राय की बुआ हैं, आप उनके बारे में मैं बता दूं कि वो खाने की शौकीन हैं, पहनने की शौकीन हैं, सब कुछ देखा हुआ है, सर्वजया से उनकी टकराहट होती रहती है अक्सर। लेकिन एक बार ये जो दुर्गा है किसी की हार चुरा कर लाती है, बगल से किसी का हार चुरा कर लाती है, लेकिन जब खोजा जाता है, ढूंढा जाता है, तो वो किसी भी तरह से इस बात को स्वीकार नहीं करती कि हार उसने लिया है। कहीं भी स्वीकार, किसी तरह से स्वीकार करने को तैयार नहीं है कि हार उसने लिया है। आखिरकार ये मान लिया जाता है कि हार उसने नहीं लिया है, लेकिन उसने कहीं छुपा दिया है। अब मैं आपको बताऊं कि जब ये रास्ते में, में जाने को तैयारी कर रहे हैं, लास्ट में ये लोग लौटने की तैयारी कर रहे हैं कि हम शहर में चल के अब बस जाएंगे, गांव छोड़ देंगे, तो सारा सामान उल्टा पुल्टा जाता है, सारा सामान ठीक किया जाता है। उस दौरान अपू को उसका वो हार मिल जाता है और हार एक कटोरे में छुपाया हुआ हार मिल जाता है। और उसे याद आता है कि दुर्गा किसी भी तरह तैयार नहीं थी यह मानने को कि यह हार उसने लिया है। वो हार को उठाता है, दुर्गा तो अब इस दुनिया में है नहीं, हार को उठाता है, नदी के किनारे जाता है और नदी के किनारे रेत में उसे किसी तरह धंसा देता है, गाड़ देता है और थोड़ी सी उसकी चमक दिखाई पड़ती है बाहर से, कितना भी धंसाता है थोड़ी सी चमक। और उसके पिता उसको पुकारते हैं, पिता के पुकारने पर वह बैलगाड़ी पर जाकर बैठ जाता है, लेकिन उसकी वो चमक, थोड़ी सी जो हार की चमक थी वो उसको दिखाई पड़ती रहती है। वो थोड़ी सी उसको दिखाई पड़, वो, वो चमक उसको जैसे लगता है कि दुर्गा की चमक है, दुर्गा पुकारती है, दुर्गा उसके लिए वो चमक बन करके उसकी आंखों में समा जाती है। ये पूरा जो गाड़ी पर जाता हुआ दृश्य है, हरिहर राय जा रहे हैं और गांव पीछे छूट रहा है, तो छूटते हुए गांव को रास्ते के संगीत की तरह याद करते हैं। साथियों, मैं आपको बता दूं कि संगीत की सबसे बड़ी बात क्या होती है। संगीत की सबसे बड़ी विशेषता ये होती है कि आज जब बजा हमारे सामने, आज जब गाया गया, उसकी अनुगूंज हमारे साथ बहुत देर तक रहती है। बिल्कुल उसी तरह से उस पिछली ज़िंदगी की अनुगूंज संगीत की तरह, रास्ते के संगीत की तरह हरिहर राय के जीवन में बहुत समय तक रह जाती है और हरिहर राय के साथ साथ विभूति भूषण बंदोपाध्याय के पास भी रह जाती है और विभूति भूषण बंदोपाध्याय के साथ साथ सत्यजीत राय के साथ रह जाती है और सत्यजीत राय के साथ साथ हम सब के साथ रह जाती है। इस तरह से पथेर पांचाली एक ऐसी कहानी हमारे सामने लेकर प्रस्तुत हुए सत्यजीत राय, जिसने कला फिल्मों की दुनिया में एक नई ऊंचाई प्राप्त की और उस ऊंचाई तक कला फिल्मों को उन्होंने पहुंचा दिया। हम अगली बार अगली कक्षा में यह जानने की कोशिश करेंगे कि इसके संस्मरण, जो पथेर पंचाली बनाने का जो अनुभव था, उस अनुभव को सत्यजीत राय ने कैसे लिखा है और वह क्या है वह अनुभव, और उस पर हम किस तरह की गतिविधियां कर सकते हैं। साथियों, आज इतना ही।